हाँ मैं अभी सो रहा हूँ। आज मैंने काफ़ी हैवी वर्कआउट किया है, एक्सरसाइज की है और मैं मेरे हिसाब की वर्कआउट करता हूँ, आप अपने हिसाब की वर्कआउट कीजिए। जैसे साइकिलिंग है, जॉगिंग है, जॉगिंग भी की करनी चाहिए और साइकिलिंग अगर करते तो वो करो। उससे क्या होगा, आप में बढ़िया वाले हार्मोन्स है वो क्रिएट होएँगे और आप ज़्यादा से ज़्यादा एक्सरसाइज इस तरीके की करेंगे तो पूरे टाइम जोश भी बना रहेगा। नहीं, मैं पहले भी जैसे बताता रहा हूँ। और आपका जो पढ़ाई के अंदर दिमाग है ना, खूब तेज़ लगेगा, ज़्यादा टाइम तक आपकी जो चीज़ें वो याद रहेगी। ठीक है, तो मोटिवेटेड रहिए, मॉर्निंग एक्सरसाइज ज़रूर कीजिए, बैलेंस डाइट ज़रूर लीजिए, कुरकुरे वगैरह और जो ये जो अच्छा ये बताओ, आप बाहर से सारा कूड़ा वगैरह इकट्ठा करके घर में गिरा दोगे? गिरा दोगे क्या? नहीं गिराओगे ना? तो आप कूड़ा करकट अपने पेट में कैसे डाल सकते हो? कुरकुरे, हर वक्त चॉकलेट्स, हर वक्त गंदगी वगैरह, बर्गर, पिज़्ज़ा। अरे बैलेंस डाइट खाया करो ताकि बॉडी फिट रहे और उनको एनर्जी मिलती रहे और ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिया करो। पेरेंट्स है ना, हमेशा शिकायत करते हैं कि ये पानी नहीं पीते। आप पानी पियो, पानी पीने से क्या होगा, आपकी बॉडी ने जो भी खाया है ना न्यूट्रिशन, वो एब्जॉर्ब होएगा अच्छे से, है ना, और शरीर को लगेगा भी। अब ये टाइम आपका है जो कि पूरा टाइम आप क्या करोगे, आपकी जो बॉडी जो इस टाइम पे बन जाएगी ना, वही बॉडी पूरी उम्र आपके काम आने वाली है। इसलिए बैलेंस डाइट खाया करो, पानी पिया करो। पानी जैसे आधे घंटे बाद, पौने घंटे बाद या एक घंटे बाद, पौने घंटे बाद पानी पी लिया करो, आधा लीटर खाना खाने के बाद। और अच्छी बैलेंस डाइट खाया करो, पानी बीच में पीते रहा करो, ज़रूरी है। बीच में पानी नहीं पीना होता खाना खाने के बाद में, पौने घंटे बाद, आधे घंटे बाद। समझ में आ रहा है? तो मैं तो सो रहा हूँ, क्योंकि इससे क्या होगा, मसल्स को आराम मिलेगा। और फिर आप भी ऐसे कीजिए, आप इतनी ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करते तो आपको सोने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो बाय, मैं सो रहा हूँ।